Hey, welcome back. I am Dharmendra sir from DSL institute, doctor Mukherjee Delhi. मेरे प्यारे दोस्त, अंग्रेजी सिखाने का हमने बीड़ा उठाया है, तो जस्ट आई वांट ना कि आपको अंग्रेजी बोलना सिखा देना घर बैठे। आप घर पे जहां भी हो, जैसी स्थिति में हो, आपको अंग्रेजी इस एक महीने के दौरान आपको सिखाऊंगा, लेकिन एक कंप्लीट इनोवेटिव आइडियाज है। ये बिल्कुल नया तरीका है, किताब से अलग, कॉन्सेप्ट से अलग, सब कुछ अलग और बिल्कुल अलग तरीके से मैं आपको कुछ टेक्निक्स दे रहा हूं। अगर इस टेक्निक्स को घर बैठे भी फॉलो किया ना तो अंग्रेजी बोलना ना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। मैं कोई बातें नहीं करूंगा, सीधा टू दी पॉइंट। सबसे पहले जानते हैं कि एक जितनी भी जितने भी मानव हैं, ये सारे मानव का कोई ना कोई अपना एक लैंग्वेज है और वो लैंग्वेज हम लोग बोलते हैं। तो पहले ये जानो कि पूरी भाषा, जितनी भी भाषाओं का प्रयोग करते हैं हम लोग, तीन टाइम में ही बोलते हैं, Present, Past, फ्यूचर। यही तीन टाइम में हम बोलने का प्रयास करते हैं और इस तीन टाइम में जो बोलते हैं उसको आठ स्टेप में मैं बांट दिया हूं। बात को बड़े बारीकी सुनिए, आठ स्टेप में बांट दिया हूं, यानी जितनी भी भाषाएं हैं उसके एट स्टेप्स होते हैं, मतलब एट उसकी कीज है। अगर वो आठ स्टेप एक एक करके मैं आपको दे दूं तो फिर आपका अंग्रेजी बहुत आसान हो जाएगा। इसके लिए आपको एक काम करना होगा, आपको आठ दिन तक मेरे साथ रहना होगा। बोलो तैयार हैं आप सब? आठ दिन तक आपको मेरे साथ रहना होगा। तो इस लाइव क्लास में आपको आठ दिन रहना है जो मैं दे रहा हूं प्रतिदिन। तो ये आठ दिन तक आपको मेरे साथ चलना पड़ेगा सफर में। हर दिन मैं लिख दूंगा day one, day two, day three. तो इस तरह से आपको हमेशा मेरे साथ चलना पड़ेगा, तब ये क्लास कंप्लीट होगा आठ क्लास में। और आठ क्लास के सीरीज देख करके फिर मैं आगे फिर आठ दूंगा। तो इस तरह से आपको लगभग एक महीने के क्लास में मैं आपको अंग्रेजी सौ परसेंट सिखा दूंगा। बस जैसा कहा जाए ना वैसा करना है और पूरे ग्रुप बना करके फोन पर ही आपस में डिस्कस करना है कि ताकि इसको आप जितना ज्यादा फायदा उठा ले। तो जितनी चीजें मैं आपको दे रहा हूं उस चीजों को आप मेरे साथ डिस्कस करेंगे, मेरे साथ प्रैक्टिस करेंगे, मैं बोलूं आप बोलेंगे, तो मिलकर जब काम करेंगे ना तो अंग्रेजी बहुत आसान हो जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं मिलकर के अंग्रेजी बोलने का, सीखने का, घर बैठकर पढ़ने का एक नया तरीका ईजाद करते हैं ताकि अंग्रेजी आपका बहुत आसान हो जाए। और चलिए इसी पे शुरुआत करते हैं हम लोग अंग्रेजी सीखने का जो सिलसिला है स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले हमने पहला पॉइंट दिया हुआ है, उसको आप जानने का प्रयास करिए। वो पॉइंट ये दिया हुआ है कि हम पूरा जीवन तीन काल में जीते हैं। समझना, ये सब मैंने आपके लिखा हुआ है कि पूरा जीवन तीन काल में जीते हैं, Present, Past और फ्यूचर। Present, Past, फ्यूचर, यही तीन काल में जीवन जीते हैं और तीन काल में ही जीवन में हम बोलने का प्रयास करते हैं। हर बात हम Present में बोलते हैं, या तो Past में या तो फ्यूचर की बातें करते हैं। हम लोग पूरा मानव इतिहास, पूरे मानव को ले लो तो यही तीन चीज में जीते हैं लोग और यहीं से लैंग्वेज का निर्माण होता है। या तो Present की भाषा बोलना चाहते हैं, या तो Past की भाषा बोलना चाहते हैं, या तो फ्यूचर की बात बोलना चाहते हैं। बोलो, कोई तीसरा भाषा बोलते हो क्या? इसके अलावा कुछ बोलते हो क्या? नहीं ना। तो यही तीन चीज बोलते हो, या तो Present, या तो Past, या तो फ्यूचर। अब कुछ लोग कहते हैं अंग्रेजी बोलने में सर ग्रामर की जरूरत नहीं है, तो बेचा ये बताओ कि ग्रामर नहीं तो क्या है? अब ये तीनों को बताने के लिए लैंग्वेज का यूज करते हैं और वही लैंग्वेज को मैं एट स्टेप्स में बांट दिया हूं। उसी लैंग्वेज को मैं आठ भाग में बांट दिया हूं और उस आठ भाग को पहले मैं समझा दूं आपको बारीकी से, फिर मैं आपको दिखाऊं कि उस एट स्टेप को कैसे देखो। अब एट स्टेप में पहला है Quality, समझिए गौर से, पहला क्या है? Quality. अब हम लोग जो चर्चा करते हैं हमेशा Quality पे चर्चा करते हैं। पहले मैं आठों को समझा दूं, फिर एक एक करके आपको आठ दिन तक सिखाऊंगा, क्योंकि बड़े स्तर पे काम करना है, एक दिन में नहीं। अभी एक्चुअली क्या है कि बहुत सारे गांव में घर में नेट नहीं चलता। अगर मैं एक घंटे का वीडियो बना दूंगा तो नेट काम नहीं करेगा आपका, अभी नेट का प्रॉब्लम चल रहा है। इसलिए मैं हर दिन सोचा क्यों ना छोटे छोटे पंद्रह बीस मिनट वीडियो बना दूं, जिससे हर भारतीय, हर बच्चे घर बैठ के सीख सके, जो हाउस वाइफ हैं, जो वर्कर हैं, जो घर बैठे हुए हैं, तो पूरा वीडियो क्यों ना सीख लें एक नए अंदाज में, एक नए तरीके से। तो Quality की बात अब पहले समझाता हूं Quality क्या है। हम लोग अपने लाइफ में Quality की बात करते हैं। Quality का मतलब होता है बीइंग वर्ब। अब बीइंग वर्ब क्या होता है डिटेल पढ़ाऊंगा अभी, जस्ट एक एक कर पूरा समझाऊंगा। जैसे मान लो हमने कहा, समझना आपसे, यू आर अ स्टूडेंट, है ना। जैसा कि हमने मान लो कहा कि शी इज ब्यूटीफुल, हमने कहा he is a teacher, you are handsome, तो ये क्या है? Quality है। और Quality का स्ट्रक्चर भी दूंगा आपको, वेट करिए, कहीं जाइए मत, घबराइए मत, पढ़िए पूरा। तो Quality, you are a student, यानी आर क्या है? बीइंग वर्ब है। तो यहाँ पे Quality की बात हम करते हैं। अब Quality तो अंग्रेजी जो हम बोलते हैं, आए दिन हम लोग Quality के बारे में डिस्कशन करते हैं, इसलिए spoken Quality वाला करना चाहिए। यानी Quality पे अगर स्पीकिंग करते हैं, आपको बोलना, इस आठ चीज को समझ गए तो अंग्रेजी आपके लिए बोलना लिखना हलवा हो जाएगा, एग्जाम के हलवा होता है, समझिए गौर से। तो Quality, you are a student. अब इसके आपको छह बनाने हैं, बताऊंगा जस्ट अभी, पहले मैं समझा रहा हूं। Habit, Habit क्या होता है बेटा? आदत। अब आदत पूरे दुनिया में, आदत का मतलब होता है एक्शन, यानी आप कोई भी काम करेंगे वो एक्शन होगा, और एक्शन का मतलब ही टेंस। Quality भी, Quality क्या है? होना, होना भी तीन, Present, Past, फ्यूचर, हर चीज को तीन लेना। बहुत समझिए, बहुत बात थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन लगेगा, ये Basic से advance है। Quality भी तीन, जैसे you are a student, you were a student, you will be a student, Present Past future, Present Past future, समझिए गौर से। Quality तीन, Habit भी तीन, Habit का मतलब एक्शन, और एक्शन मतलब Present Past फ्यूचर। अब एक्शन क्या है भाई? यू आर ए स्टूडेंट, तो आप क्या आदत क्या होगी कि मैं सुबह छह बजे उठता हूं। आपकी आदत क्या होगी कि मैं खाना खाता हूं, मैं स्कूल जाता हूं। तो हमने कहा you are a student, you are student, हमने बोला you go to school, you go to school daily, you go to school daily. तो बोलो एक्शन हुआ कि नहीं? इसी को Habit कहते हैं। तो Habit भी टेंस, ये भी Present Past फ्यूचर तीनों बोलना है। यू वेंट टू स्कूल, है ना, you go to school past हो जाएगा यू वेंट टू स्कूल, और फ्यूचर हो जाएगा you will go to school. तो ये क्या हो जाएगा? एक्शन, Habit. यानी हम लोग जो बोलते हैं लैंग्वेज को, वो आठ ही स्टेप है। पहला है Quality, दूसरा है Habit, Habit मतलब एक्शन। एक एक कर सिखाऊंगा आराम आराम से। अभी Completion, Completion का मतलब होता है फिनिश्ड, Completion का मतलब फिनिश्ड, Completion मतलब फिनिश्ड, जो एक्शन फिनिश्ड है। जैसे मान लो कहा हमने कि you have, you have done your task, you have done your task, तुमने अपना टास्क कंप्लीट कर लिया। अब देखो ये भी फिनिश्ड हो गया। हम लोग जो दिन पर दिन बोलते हैं ना, यही आठ स्टेप बोलते हैं, नौवां कुछ होता ही नहीं अंग्रेजी। अब देखिए कुछ नया, नया तरीका है, सीख गए तो तूफान ला देगा। हाइपोथेटिकल, हाइपोथेटिकल मतलब कल्पना करते हैं हम। क्या करते हैं? कल्पना करते हैं। यदि मैं राजा होता तो तुम मेरी रानी होती, यदि मैं भारत, भारत का प्रधानमंत्री होता तो गरीबी मिटा देता, यदि मैं तुम्हारी जगह होता तो ऐसा नहीं बोलता, यदि मैं ये होता तो वो करता, यदि मैं कुछ भी कुछ भी बोल सकते हो आप, जो मन करे बोल सकते हो। यदि मैं चिड़िया होता तो उड़कर तुम्हारे पास चला आता, बोलते हो ना। तो if I were, if I were a bird, है ना, I would fly, if I were a bird I would fly, if I were a bird I would fly, if I were a bird I would fly. Emphatic, emphatic का मतलब होता है, ये सब एक एक कर पढ़ाऊंगा, ध्यान मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, ये सब मैं एक एक कर पढ़ाऊंगा आठ क्लास में। अभी मैं पूरा आठों समझा दे रहा हूं है क्या चीज, फिर डिटेल क्लास चलेगा, सब बड़े आराम से क्लास चलेगा। इंफेटिक, इंफेटिक का मतलब होता है जोरदार। जैसे हमने कहा कि पढ़ता हूं, तो एक बोलता हूं मैं पढ़ता तो हूं, इंफेटिक हो गया, मैं पढ़ता तो हूं, आई डू रीड. तो एक ही सेंटेंस हमने यहाँ पे यू लिया ना, तुम चाहो तो सब में यू ले सकते हो, है ना, हम कर सकते हैं यू डू रीड, है ना, if you were a bird you would fly, तो कुछ भी बोल सकते हो। पोजेशन, पोजेशन का मतलब होता है बेटा अधिकार, जो हम अधिकार दर्शाते हैं उसको हम पोजेशन कहते हैं। तो पोजेशन क्या हुआ? अधिकार, पोजेशन करना, अधिकार दिखाना। तो my, our, your, his, her, their क्या होता है? अधिकार। जैसे बोलते हैं you do your You do your work. समझ पा रहे हो सब लोग? बिल्कुल आप इसको पढ़िए आराम से। You do your work, तो योर क्या हो गया? पोजीशन। और मॉडल्स आपको पता है ना, मॉडल्स क्यों लिखा हमने, ये चैप्टर लिखा क्योंकि मॉडल्स में दस होते हैं। क्या क्या? Will, shall, would, should, can, could, may, might, must, ought to. तो पूरा मॉडल्स पढ़ना पड़ेगा तब जाकर कंप्लीट होगा। अब इसमें कैन की बात कर सकते हैं, शुड की बात, किसी को सलाह देना है शुड का प्रयोग, पावर दिखाना है कैन का प्रयोग। तो इस तरह से आप कर सकते हो। जैसे हमने कहा you can do this work, you can do this work, तो ये क्या हो गया? मॉडल्स हो गया। ऑब्जर्वेशन, अब ये ऑब्जर्वेशन बड़ा कॉन्सेप्टेड है। या क्या है? ऑब्जर्व करना, किसी चीज को ऑब्जर्व करते हैं। जैसे हमने कहा वो मुझे देखकर रोने लगता है, वो मुझे देखकर हंसने लगता है, तो हंसने लगता है तो लगता है मतलब वो स्टार्ट करता है, he start laughing, she starts crying, she starts weeping. तो ये जो सेंटेंस है इस तरह से हम लोग आठों को पढ़ेंगे, तरीके से पढ़ेंगे। आज मैं शुरू करने वाला हूं पहला क्लास जिसका नाम है Quality, यानी आज मैं आपको Quality पढ़ाऊंगा। बड़े तरीके से आप इस लाइव को पढ़िए, तरीके से देखिए। मैं आपके लिए काम कर रहा हूं, सिखाने का प्रयास कर रहा हूं। मैं कोशिश करूंगा हर दिन आने का, ताकि आपको घर बैठे मैं आपको अंग्रेजी सिखा पाऊं। कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, कहीं खरीदने की जरूरत नहीं है, यहीं से सिखा दूंगा अंग्रेजी। लेकिन अगर आप चाहते हो एक सिस्टमेटिक क्लास, आप चाहते हो विस्तृत क्लास, आप चाहते हो प्योर पूरा ग्रामर, आप चाहते हो एग्जाम के लिए कॉम्पिटेटिव, तो आप DSL English ऐप डाउनलोड कर लीजिए। उस पर हमने पूरा सिस्टम समझा दिया है और फीस भी हमने आधी कर दी है आपके लिए, पूरा 50% डिस्काउंट फीस कर दी है उन बच्चों के लिए जिनको डिटेल क्लास चाहिए। नहीं तो यूट्यूब पर मैं फ्री क्लास दे रहा हूं, समाज की मदद कर रहा हूं। ये फ्री क्लास पढ़िए और अंग्रेजी सीखिए। ठीक है बच्चे, वापिस आइए। अब मैं बात कर रहा हूं Quality की बात। अब मैं Quality के लिए वापस आता हूं और यहाँ पे पहला क्लास लेता हूं Quality का। समझिए गौर से, ये Quality क्या कहता है। Quality का मतलब हुआ कि डिटेल हम बात करें, इसमें बीइंग वर्ब का प्रयोग, यानी Quality जो हम स्पीकिंग करते हैं, राइटिंग करते हैं, कभी भी english grammar पढ़ते हैं, एक्चुअली बिना ग्रामर का अंग्रेजी नहीं होता। तो जब भी हम अंग्रेजी पढ़ने का प्रयास करते हैं Quality की बात करते हैं, और Quality में आप बीइंग वर्ब का प्रयोग करें। समझना गौर से, बीइंग वर्ब का मतलब होता है हर चीज में Quality आप देखना है। जैसे मैं एक टीचर हूं, Quality है, तुम एक टीचर हो, Quality है, वह स्टूडेंट है, यह कलम है, यह बोर्ड है, यह सुंदर है, यह बेवकूफ है, यह चालाक है, ये सब Quality है। और Quality के लिए हम बीइंग वर्ब का यूज करते हैं। और इसके लिए भी आपको हर चीज में तीन चीज देखना है, पूरे लाइफ तीन चीज में टिका हुआ है, Present, Past, फ्यूचर। यानी Quality भी आपको बात करना है Present की, Quality बात करनी है Past की, Quality बात करनी है फ्यूचर की। समझिए ये बड़ा कंसेप्चुअल, बिल्कुल अलग, थोड़ा सा लगेगा कि थोड़ा सा क्या हो रहा है। ये बड़ा मजेदार, किताबी ज्ञान नहीं दे रहा हूं, बुक में ऐसा नहीं मिलेगा, रिसर्च का पार्ट है। आप सीख गए तो अंग्रेजी में तूफान कर लोगे, जो चाहे बोल लोगे, बस सीखने का प्रयास करो। Present, Past, फ्यूचर तीन की बात कर रहा हूं। Present में Quality, Past की Quality, फ्यूचर की Quality, ये Quality की बात की जा रही है। अंग्रेजी के जड़ में सिखा रहा हूं, बेस बना रहा हूं। अगर ये नहीं आता तो अंग्रेजी कभी रटने से नहीं आएगा। अंग्रेजी दो ही चीज पे चिका टिका है, कॉन्सेप्ट और फैक्ट। वही कॉन्सेप्ट और फैक्ट दे रहा हूं, रटने वाला कोई रूल नहीं है। Quality की बात किया, बीइंग वर्ब, Present की बात किया। अब Present में क्या है समझिए, एक सेंटेंस को छह बनाना है तब अंग्रेजी आएगा। अब Present की बात क्या है भाई, देखो गौर से, subject plus is am are plus, is am are plus, मतलब गौर से बच्चे यहाँ पे नाउन या एडजेक्टिव का प्रयोग हो सकता है, जरूरत पड़े तो आर्टिकल लगा सकते हो, राइट बच्चे। Is am are noun plus adjective. अब देखो हम Present, अब एक एक कर बात करा, इसकी बात करा पहला नंबर, तो मैं क्यों ना पहले Present सिखा दूं, फिर मैं आपको Past के लिए वापिस आऊं। चलिए अब मैं पहला Present लेता हूं, समझिए गौर से। पहला हमने Present लिया, समझिए बढ़िया से, पहला हमने Present लिया, Present लिया subject plus is am are V four plus other word. ये Present का, सॉरी यहाँ वी फोर नहीं तो टेंस हो जाएगा फिर। यहाँ पे हमने लिया is am are plus noun या एडजेक्टिव, ठीक है बच्चे। यहाँ जरूरत पड़े तो बीच में आर्टिकल लगाना है। चूंकि मैं अभी Present की बात कर रहा हूं तो Present is am are plus noun या एडजेक्टिव अब ये Quality को शो करेगा, राइट। अब Quality शो किया, आपको एक सेंटेंस से टोटल चार पांच बनाना है और इसका आंसर भी देना है, तब अंग्रेजी बोलने आएगा। तो पहले मेरे साथ समझिए, Present की बात कर रहा हूं। हमने एक सेंटेंस लिया और सेंटेंस लिया, हमने सेंटेंस यहां पे दिया कि आ, Shalu is beautiful, Shalu is beautiful, Shalu is चाहो तो यहां पे लगा सकते हो अ ब्यूटीफुल गर्ल। समझिए बॉस मैं कहना क्या चाहता हूं, Shalu is a beautiful girl. अब ये पॉजिटिव लिया, इसको आप चाहो तो नेगेटिव बना सकते हो, Shalu is not a beautiful girl. पहले आप सीख लीजिए, फटाफट लिख लीजिए इसको। इंट्रोगेटिव की बात कर सकता हूं तो is Shalu a beautiful girl, यहीं पे आप कर सकते हो इंट्रोगेटिव प्लस नेगेटिव। तो हमने किया isn't Shalu a beautiful girl, right बच्चे। अब हमने चार लिया, पहले चार चार सीखना है। अब देखिए एक क्वेश्चन है, Shalu is a beautiful girl, तो आपने इस चारों को मान लेना है क्वेश्चन, समझिए। और जबकि ये असर्टिव है, असर्टिव है, नेगेटिव है, इंट्रोगेटिव है या भी इंट्रोगेटिव है, लेकिन आप जब स्पीकिंग करते हैं ना तो आप इसको क्वेश्चन के अंदाज में पूछना है, बोलना है, तो जिससे आपको अंग्रेजी बोलना आ जाएगा। आप घर बैठ के सीखिए ट्रेंड, आप अकेले में खड़ा हो जी आपको बोलना अंग्रेजी। हमने बोला Shalu is a beautiful girl, तो जवाब आएगा yes Shalu is a beautiful girl. तो जब क्वेश्चन पॉजिटिव हो तो उसका आंसर भी पॉजिटिव होना चाहिए। Shalu is a beautiful girl, yes Shalu is a beautiful girl, या यस को या बोल सकते हैं। शालू, पहले आपको बोलना है, तुरंत साउंड मत जाओ, you should speak Indian English, है ना, ना कि आप तुरंत को शालू इज ब्यूटीफुल गर्ल, ऐसा नहीं, आपको आराम से बोलना है, पहले सीखना है, पहले जड़ स्ट्रॉन्ग करना है, तभी काम हो पाएगा। तो Shalu is a beautiful girl, yes Shalu is a beautiful girl. Shalu is not a beautiful girl, no Shalu is not a beautiful girl. Is Shalu a beautiful girl, yeah Shalu is a beautiful girl. Isn't Shalu a beautiful girl, no Shalu is not a beautiful girl. बात समझ पा रहे हो? तो चार सीख लिया। अब यहीं पे आपको स्ट्रक्चर में छह, छह ले लो सब्जेक्ट। अब यहाँ पे हमने शालू लिया, यहाँ पे मालू ले लो, आलू ले लो, भालू ले लो, जो मन करता ले लो सब्जेक्ट। हमने यहाँ बोला सुरेश, तुम लो Suresh is a good boy, Suresh is not a good boy, is Suresh a good boy, isn't Suresh a good boy. हम लोग you are a student, you are not a student, are you a student, aren't you a student. तो आपको Quality है ये, और इस Quality से एडजेक्टिव का प्रयोग, जैसे हम बोला you are mad, you are, अब देखो मैड लगाओ तो आर्टिकल मत लगाना, आर्टिकल तब लगाना जब जरूरत हो। वीडियो को पूरा देखो, उल्टा पुल्टा कंसेप्ट मत बनाओ। एडजेक्टिव होगा तो आर्टिकल नहीं आएगा, नाउन होगा तो आर्टिकल आएगा। और समझो हमने एक सेंटेंस कहा कि you are mad, you are not mad, are you mad, aren't you mad, है ना, क्या तुम पागल हो, आर यू मैड, रट्टा मारते हैं लोग ऐसे सेंटेंस को। तो Quality हमने Present की बात करी, अब Quality मैं Past की बात कर रहा हूं। यहां तक I hope समझ में आपको आ गया होगा। अब मैं बुलवाऊंगा आपको। अब यहां पर सेंटेंस देखिए, इसको मिटा रहा हूं। अब लेता हूं Quality में Past की बात मैं करता हूं आपके साथ। स्ट्रक्चर लिया subject plus was were, subject plus was were plus noun या एडजेक्टिव, राइट बच्चे। यहाँ जरूरत पड़ेगा तो आर्टिकल फिर से एक बार लगाना। बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट दे रहा हूं, इस Quality को आप याद रखिए। अंग्रेजी बोलना लिखना आसान, एक ग्रामर का ही पार्ट होता है, बिना ग्रामर अंग्रेजी नहीं होता। Subject plus was were noun adjective plus other word, ये भी शो करेगा Quality को। अब जैसे हमने बोला आप सेंटेंस लिया, इसके भी चार लेने हैं। अब आप मेरे साथ बोलो यू, यहाँ पे हमने लिया यू, अब आपको बोलना है ही, हमें लिया सी, यहाँ पे ले लिया हमने शालू, यहाँ पे ले लिया हमने ही, राइट, ही, ही तो ले लिया था पहले से ही, यहाँ पे ले लिया हमने दे, राइट बच्चे। अब हम आपको बोलना है, Past की बात मैं कर रहा हूं, अब Past की बात कर रहा हूं, यू, अब यू की यू हो गया प्लूरल, तो वाज तो आएगा नहीं, क्या आ जाएगा वर। तो हमने बोला you were, you were, अब यहाँ पे नाउन लगा दो, ए I T noun लगाना तो आर्टिकल लगा देना, एडजेक्टिव लगाना तो आर्टिकल मत लगाना। तो हमने बोला you were a good boy, you were a good boy, तुम एक अच्छे लड़के थे। You were not a good boy, were you a good boy, weren't you. तो इस सारे को जो है ना आपको पॉजिटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और डब्ल्यू एच बनाना है। You were a good boy, you were not a good boy, were you a good boy, weren't you a good boy. उस तरह से ही ले लिया, he, he is a good student, या he is a teacher, he is not a teacher, is he a teacher, isn't he a teacher, right. उस तरह सी ले लिया, she is a good girl, she is a beautiful girl, she is not a beautiful girl, is she a beautiful girl, isn't she a beautiful girl. उस तरह से ले लिया, अ, Alka, Alka is a good girl, Alka is not a good girl, बस में दो। उस तरह दे, दे वर, तो दे वर, यहाँ पे is, am, are, was, were, सब ध्यान रखो आप एक साथ, मैं अलग अलग उसको अलग कर दिया हूं, आप इकट्ठे लोग लिख सकते हो, subject plus is, am, are, was, were, will be, shall be. तो हमने बोला they were, they were farmers, they were not farmers, है ना, were they farmers, weren't they farmers. हमारा आपको अगला देखिए, मैं अभी एक एक कर बात कर रहा हूं। अब देखते हैं फ्यूचर की बात। हमने अभी Past देखा, फ्यूचर, फ्यूचर क्या कहता है, subject plus will shall be plus noun या एडजेक्टिव, जरूरत पड़े तो आर्टिकल लगाइए, ठीक है बच्चे। उसी तरह से सब्जेक्ट यहां पे डाल दीजिए, कुछ भी, ही डाल दिया, सी डाल दिया, दे डाल दिया, यू डाल दिया, है ना, और यहाँ पे ललिता डाल दिया, ठीक है। जो नाउन नेम में कुछ भी, ललिता, सुनीता, अमिता, कमिता, सब जो मन करता तो। अब देखो ही, अब ही के साथ will be, shall be जो मन, अब यहाँ पे शैल तब लगाना जब आई, यहाँ पे आई भी लिख सकते हो तुम, आई। तो अब देखो he will be, he will be a good teacher, he will be a good student, he will not be a good student, will he be a good student, will he be a not a good student. तो आपको छह बनाना है। हम लोग he will be, I shall be, है ना, तो I will be a good teacher, I shall be a good teacher, I shall not be a good teacher, shall I be a good teacher, shall I be a not a good teacher. तो आपको पॉजिटिव, बस ध्यान देना, नॉट लगाना तो बी से पहले, ये बी हमेशा नॉट से पहले होगा, नॉट लगाना तो आपको यहीं पे नॉट लगाना है, ठीक है। I will not be, I will not be a good teacher, I will not be a good student, I will not be a good, इस तरह से आप बोल सकते हो, है ना। He will be a farmer, he will, तो आपको छह दिया ना, आप इस एक का चार बनाइए, एक का चार, इसका चार, इसका चार, तब ना अंग्रेजी बोलना आएगा।
मैं आपको जड़ दे रहा हूं, आप घर में खाली मत बैठो। ये छोटे छोटे वीडियो नेट की वजह से दे रहा हूं ताकि आप सीखो आराम आराम से। हमने बोला ही का चार बना दो, जैसे मैं बोल दिखा रहा हूं, फिर सुन लो एक बार आराम से। He will be a good teacher, he will not be a good teacher, will he be a good teacher, will he be not a good teacher. तो उसे बना सकते हो she, she will be a beautiful girl, she will not be a beautiful girl, will she be a beautiful girl, won't she be a beautiful girl. देख रहे हो, they will be a good farmer, they will not be a good farmer, they. तो इस तरह से आप जो है ना तरह तरह का सेंटेंस बना सकते हैं। यह सीखने का बहुत अच्छा मेथड है। देखो बच्चे, मैं सच्ची बात बताऊं, अंग्रेजी सीखने का यही बेस्ट वे तरीका है। एक सब्जेक्ट लो, चार सेंटेंस बनाओ, एक सब्जेक्ट लो, चार बनाओ, और Quality, पहला क्या दिया हमने, Quality और Present. कोई भी स्ट्रक्चर लो, कोई भी मेथड लो, उसको तीन पार्ट में, Present, Past, फ्यूचर। क्योंकि इतिहास उठाकर देख लो, आपने जीवन को देख लो, आप या तो Present में बात करते हैं, या तो Past में बात करते हैं, या तो फ्यूचर में बात करते हैं। इस वीडियो को अगर कहीं भी दिक्कत लगे तो दोबारा देखो, कहीं भी दिक्कत लगे तिबारा देखो, चार बार देखो। मैं एक की बात किया हूं, एक एक स्टेप लूंगा। हमने आठ दिखाया था ना Quality, कल बात करेंगे आपके साथ Habit पे, कल मैं बात करूंगा इस पे। हमने Quality की बात करी थी ना, अब मैं आपके साथ बात करूंगा Habit पे, इस पे बात करूंगा, लेकिन आज नहीं। ये पहला पॉइंट मैंने समाप्त किया, दूसरा पॉइंट समाप्त करूंगा कल के वीडियो में। कल मिलेंगे हम लोग Habit को लेके, परसों मिलेंगे Completion को लेके, लेकिन डिटेल और बड़े आराम से तरीके से काम किया जाएगा। इस सबको डिस्कस करूंगा आपके लिए और सिखा कर यकीन मानो, अगर आपने वीडियो को लगातार पूरा देखा होगा, इस वीडियो को समझ के पूरा देखेंगे तो यकीन मानो मैं यहीं पे खड़ा हूं, आपको सौ परसेंट अंग्रेजी बोलना आ जाएगा। अगर डिटेल क्लास चाहिए, विस्तृत एग्जाम भी अगर आपका लक्ष्य है, एग्जाम पास करना भी आपका उद्देश्य है, तब आप DSL English ऐप डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपका मकसद है कि आपको एग्जाम भी पास करना है तो आपको DSL English ऐप, चूंकि आपको ही पता है कि यूट्यूब पर सब कुछ संभव नहीं है, हमने यूट्यूब पर पाँच सौ वीडियो डाला है, इसी पे, इसी चैनल पे पाँच सौ वीडियो है, उसको भी आप देख लीजिए, वही मजेदार होगा। तो DSL English ऐप आप डाउनलोड कर लीजिए, इसमें अभी आपको बहुत सारे ऑफर के क्लासेस मिल रहे हैं। आपको व्हाट्सअप नंबर का वीडियो हमने बना दिया हुआ, उसको देखिए, जहीं भी जरूरत पड़े आप उसको कॉल करिए, व्हाट्सअप कीजिए, जहां भी दिक्कत हो कमेंट करिए, आपको पूरा क्लास दिया जाएगा डिटेल। नहीं तो यहाँ मैं सिखा ही रहा हूँ, यहाँ भी सीख जाएंगे आप, बस तरीके से आप पढ़िए। मैं Dharmendra sir हमेशा मिलूंगा आपके साथ, फिर मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।